हेलो my dear friends, स्वागत है आपका मेरे एक और नए Bank nifty के लर्निंग वीडियो पर। दोस्तों, इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूं कि जो हमारी ये Bank nifty है ये कौन-कौन से बारह बैंक से चलता है और किस बैंक का कितना दोस्तों weightage होता है, किस बैंक का कितना weightage होता है। और यदि कोई भी यदि कोई भी बैंक एक पॉइंट मूव करता है, कोई भी बैंक यदि एक पॉइंट मूव करता है तो कितना पॉइंट Bank nifty को ऊपर और नीचे लेकर के जा सकता है। तो यही मैं इस वीडियो पर बताने वाला हूँ दोस्तों। तो यदि आप भी Bank nifty ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो यह जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों देखिए, आज का दिनांक है छः नवंबर दो हज़ार बाईस और आज संडे है और मैं आपको अब बताता हूँ कि कौन कौन सा बारह बैंक है जो Bank nifty को चलाते हैं। तो, तो देखिए, देखिए इसके लिए हमको आना पड़ेगा क्रोम ब्राउज़र पर। ये देखिए दोस्तों, <clears throat> इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप खुद जाकर के वहाँ पर चेक कर सकते हैं। देखिए ये मैं देख रहा हूँ, देखिए अभी कहाँ पर अभी अभी ये nifty के स्टॉक लगे हुए हैं। अब मैं देखिए Bank nifty में Bank nifty को क्लिक करता हूँ। देखिए Bank nifty मैंने क्लिक किया, ये मैंने क्लिक किया दोस्तों। अब Bank nifty के सारे स्टॉक्स आ जाएंगे, कौन कौन से बैंक मतलब इसमें चल रहे हैं। देखिए ये देखिए ये Bank nifty आ गया और Bank nifty का देखिए दोस्तों, ये देखिए ये देखिए Bank nifty जो है यही बारह बैंक से चलता है। देखिए AU small bank, Axis bank, Bandhan bank, bank of Baroda, Federal bank, H D F C bank, I C I C I bank, I D F C, IndusInd bank, Kotak Mahindra bank, Punjab national bank और एस बी आई बैंक. इसी बारह बैंक से दोस्तों Bank nifty चलता है। और ये देखिए लास्ट ट्रेड प्राइस जो भी है ये छः मतलब ये सारे लास्ट ट्रेड प्राइस आपको दिख रहे होंगे सभी बैंक के। ये देखिए ये दोस्तों ये बारह बैंक आपको आपने देख लिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन सा बैंक का कितना weightage होता है, फिर मैं बताऊंगा कि कितना पॉइंट मतलब एक बैंक मूव करेगा तो Bank nifty को कितना पॉइंट ऊपर नीचे करेगा। देखिए दोस्तों आगे आप देखते रहिए, वीडियो बड़े थोड़ा सा लंबा सकता है, हो सकता है, लेकिन वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों। ये देखिए मैंने ये पीडीएफ दोस्तों एनएसई पर से डाउनलोड किया हुआ है। आप खुद जाकर के component bank Nifty component weightage करके सर्च करेंगे तो ये आपको एनएसई पर पहला वेबसाइट आपको मिल जाएगा, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर दोस्तों दस बैंक का weightage दिया हुआ है, बाकी दो बैंक भी मैंने ढूंढ कर निकाला है तो सबको मैं अभी दिखाऊंगा आपको। देखिए यहाँ पर दस बैंक का weightage है, देखिए ये कंपनी का नेम है और ये weightage है। तो देखिए दोस्तों आपको सबसे पहले दिख रहा होगा कि एच डी एफ सी बैंक जो है पच्चीस पॉइंट एक परसेंट इसका weightage है, आई सी आई सी आई बैंक का चौबीस पॉइंट छः दो परसेंट, एक्सिस बैंक का बारह पॉइंट छः एक पर दो तीन परसेंट और स्टेट बैंक का दस पॉइंट नौ नौ परसेंट, कोटक बैंक का दस पॉइंट आठ सात परसेंट, इंडसइंड बैंक का पाँच पॉइंट पाँच सात परसेंट, बाकी सबका दो एक दो दो एक एक करके है। लेकिन दोस्तों देखिए पचास परसेंट जो weightage है दोस्तों ये सिर्फ एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई सी आई सी आई का है और एक्सिस बैंक और स्टेट बैंक और इन कोटक बैंक और इंडसइंड बैंक इसका दोस्तों ये दस, बीस, तीस और सैंतीस परसेंट दोस्तों ये चार बैंक से और मतलब चलते हैं Bank nifty. तो देखिए ये आपने weightage देख लिया। अब मैं आपको बताता हूँ कि आगे कि कौन सा बैंक यदि कोई भी बैंक एक पॉइंट मूव करेगा तो कितना पॉइंट ऊपर नीचे होगा, उसका मैंने कैलकुलेशन किया हुआ है दोस्तों। ये कैलकुलेशन एकदम सही है दोस्तों, आप खुद कैलकुलेशन करके देख सकते हैं, मैंने खुद किया हुआ है इसको और यही एकदम राइट कैलकुलेशन किया हुआ है। देखिए Bank nifty क्लोज हुआ है, देखिए कहाँ पर इकतालीस हज़ार दो सौ अंठावन पर क्लोज हुआ है। तो दोस्तों ये मान लीजिए आपकी हर बैंक यदि सभी बैंक जितने बैंक हैं बारह ठो, सबके सब बैंक अगर एक परसेंट मूव करते हैं तो Bank nifty को भी एक परसेंट ऊपर लेके जाएंगे। तो जब ये Bank nifty को एक परसेंट ऊपर लेके जाएंगे तो इकतालीस हज़ार दो सौ अंठावन पर है दोस्तों, इसका मैंने एक परसेंट निकाला, कितना हुआ वो चार सौ तेरह पॉइंट हुआ। इसका Bank nifty का एक परसेंट हुआ चार सौ तेरह पॉइंट। लेकिन दोस्तों ये एक परसेंट जाने में ये सारे बैंक अपना अपना एक एक परसेंट बढ़े तब ये Bank nifty को चार सौ तेरह पॉइंट ऊपर लेके गए। तो सारे बैंक एक एक परसेंट मैंने देखिए ये सारे बैंक का मैंने एक एक परसेंट निकाला तो कितना आया, देखिए एच डी एफ सी चौदह सौ संतानवे पर है तो उसका मैंने एक परसेंट निकाला तो ये पंद्रह पॉइंट आया। वैसे ही आई सी आई सी आई का एक परसेंट निकाला तो ये नौ पॉइंट आया। और ये सारे का मैंने देखिए दोस्तों सभी का मैंने यहाँ पर एक एक परसेंट निकाल लिया है, जो कि इतना इतना पॉइंट है आपको ये मैंने दिख रहा होगा। देखिए पंद्रह पॉइंट, ये नौ पॉइंट, आठ पॉइंट, छः पॉइंट, उन्नीस पॉइंट, ये मतलब एक एक परसेंट है सभी का। और आगे देखिए उसका कैलकुलेशन हम कैसे करेंगे। अब ये देखिए दोस्तों, अब weightage देखिए, weightage देखिए ये एच डी एफ सी का पच्चीस परसेंट weightage है, आई सी आई सी आई का चौबीस परसेंट weightage है, एक्सिस बैंक का बारह परसेंट और एस बी आई का दस पॉइंट नौ नौ परसेंट, ये सारे weightage हैं। अब weightage के अनुसार दोस्तों देखिए चार सौ तेरह पॉइंट को अब weightage के अनुसार हम इसको बांटेंगे। तो देखिए जब चार सौ तेरह जब जब मैं चार सौ तेरह का दोस्तों ये पच्चीस परसेंट निकाला, पच्चीस परसेंट जब निकाला तो दोस्तों इतना मैंने निकाला तो कितना पॉइंट आया, एक सौ पाँच आया। मतलब एच डी एफ सी जो पच्चीस परसेंट इसका weightage है, तो जब ये H D F C पंद्रह पॉइंट मूव किया तो ये पच्चीस परसेंट weightage के अनुसार ये जो है Bank nifty को एक सौ पाँच पॉइंट ऊपर लेके गया दोस्तों। पच्चीस परसेंट अगर चार सौ तेरह का पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो एक सौ पाँच पॉइंट आएगा। वैसे ही दोस्तों ये चार सौ तेरह का आप चौबीस परसेंट निकालेंगे तो एक सौ एक पॉइंट आएगा। वैसे ही सभी का मतलब परसेंटेज के अनुसार मैंने सबका निकाला हुआ है और सबको मैंने चार सौ तेरह को इस सभी बैंक में दोस्तों weightage के अनुसार मैंने बांट दिया। और बांटने के बाद देखिए क्या पॉइंट आया, वो एक एक सौ पाँच पॉइंट एच डी एफ सी का आया, आई सी आई सी आई बैंक का आया एक, एक सौ एक पॉइंट। वैसे ही सभी का देखिए इतना इतना पॉइंट आ गया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर तो ये सारे ये चार सौ तेरह पॉइंट ये सारे बट गए, मतलब weightage के अनुसार बट गए। लेकिन दोस्तों अब, अब हमको निकालना है एक पॉइंट पे कितना मूव करेगा। तो देखिए जब Bank nifty एक परसेंट मूव किया तो कितना पॉइंट मूव किया, पंद्रह पॉइंट। नहीं, जब Bank nifty बोलता हूँ, जब H D F C bank, जब H D F C bank एक परसेंट मूव किया तो कितना एक परसेंट उसका हुआ है, पंद्रह पॉइंट हुआ है। <clears throat> तो मतलब जब, जब bank H D F C bank पंद्रह पॉइंट मूव किया तो वो मतलब 105 पॉइंट Bank nifty को ऊपर लेके गया। तो जब मैं इसी 105 पॉइंट को जब मैं 15 से डिवाइड कर दूंगा तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, मतलब जब एक point H D F C bank ऊपर जाता है तो वो Bank nifty को सात पॉइंट ऊपर लेके जा सकता है दोस्तों। सात पॉइंट मतलब ऊपर नीचे लेकर के जा सकता है एक पॉइंट में। तो वैसे ही देखिए सभी बैंक का आ गया। देखिए H D F C bank का <clears throat> मतलब सभी बैंक का मैंने देखिए निकाला हुआ है, ये देख सकते हैं आप। ये H D F C bank का है, मतलब एक पॉइंट मूवमेंट पर ये सात पॉइंट लेकर के जाएगा। वैसे देखिए एक सौ पाँच जो है ये पंद्रह पॉइंट का मूवमेंट पर एक सौ पाँच पॉइंट लेकर गया है। तो एक पॉइंट पर मैंने एक सौ पंद्रह को नहीं, मतलब एक सौ पाँच जो है एक सौ पाँच ये वाला, इसको मैंने एक सौ पाँच को जो है पंद्रह से डिवाइड कर दिया तो ये सात पॉइंट आ गया। तो मतलब एक पॉइंट पर ये सात पॉइंट मूव करेगा एच डी एफ सी के एक पॉइंट पर, और ये आई सी आई सी बैंक एक पॉइंट मूव करेगा तो ये बारह पॉइंट मूव करेगा Bank nifty. वैसे ही एस बी आई अगर एक पॉइंट मूव करेगा तो ये छः पॉइंट Bank nifty को ऊपर लेकर जाएगा। वैसे ही कोटक बैंक अगर एक पॉइंट मूव करेगा तो ये दो पॉइंट बैंक के ऊपर लेके जाएगा। वैसे ही एस बी आई बैंक अगर एक पॉइंट मूव करेगा तो आठ पॉइंट ऊपर लेके जाएगा। तो इसको दोस्तों आप स्क्रीनशॉट लेने के लिए देखिए, ये देखिए ये मैंने सीट वन पर उसका पूरा कैलकुलेशन करके इस, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए H D F C bank का पूरा मतलब weightage है ये, और ये उसका एक पॉइंट का मतलब कितना पॉइंट ऊपर जाएगा वो पॉइंट है ये, कि एक पॉइंट अगर H D F C bank एक पॉइंट मूव करेगा तो ये Bank nifty जो है ये कितना पॉइंट जाएगा वो ये वाला लिस्ट है वही। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। <clears throat> ये देखिए, तो इसको दोस्तों ये देखिए आप ले लीजिए और इसका कैलकुलेशन देखिए मैंने कैसे किया वो भी आपको मैंने दिखा दिया। ये देखिए पहले इसका कंपोनेंट देखिए, ये सारे हैं और सारे के देखिए मैंने ये प्राइस के अनुसार, ये जो प्राइस चल रहा है उसके अनुसार मैंने एक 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 परसेंट पूरा कर निकाल लिया। एक एक परसेंट दोस्तों निकालने के बाद देखिए Bank nifty का भी एक परसेंट मैंने निकाला जो कि चार सौ तेरह पॉइंट आया, और चार सौ तेरह पॉइंट को ही मैंने दोस्तों ये weightage पच्चीस परसेंट weightage है, पच्चीस चौबीस परसेंट weightage है, बारह परसेंट weightage है, ये चार सौ तेरह पॉइंट को ही दोस्तों ये, ये परसेंट weightage का परसेंट जो है उसके अनुसार मैंने बांट दिया। तो चार सौ तेरह पॉइंट में देखिए पच्चीस जो चार सौ तेरह पॉइंट है इसका पच्चीस परसेंट आ गया दोस्तों, चार सौ तेरह का पच्चीस परसेंट एक सौ पाँच पॉइंट। मतलब जब H D F C bank पंद्रह पॉइंट मूव किया <clears throat> तो पंद्रह पॉइंट जो है ये मतलब मूव किया तब Bank nifty को ये एक सौ पाँच पॉइंट ऊपर लेके गया दोस्तों। तो पंद्रह पॉइंट को मैं जब एक सौ पाँच को जब मैं पंद्रह पॉइंट से डिवाइड कर दिया ना तो ये सात आया, तो ये सात आया तो मतलब ये एच डी एफ सी का एक पॉइंट का मूवमेंट है, मतलब एक पॉइंट के मूव पर ये Bank nifty को सात पॉइंट ऊपर नीचे लेकर के जा सकता है। तो दोस्तों यही है सभी का, देखिए सबका मैंने कैलकुलेशन करके निकाल दिया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।